Hello everyone, welcome to my channel. आज इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं आपके सीडीपी के एक और इम्पॉर्टेंट टॉपिक को, that is your heredity and environment. ये जो टॉपिक है ये अपने आप में ही बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट टॉपिक है एंड हमने इसको थोड़ा बहुत पहले की वीडियोस में भी डिस्कस कर लिया है। सो, यहाँ से क्वेश्चन आपको डेफिनेटली देखने में, देखने को मिलेगा अपना, जो आपके टैट में आपको डेफिनेटली यहाँ से एक क्वेश्चन देखने को मिल सकता है। सो, हम उसको अच्छे से पढ़ेंगे, जो जो क्वेश्चंस फ्रेम हुए हैं अभी तक उनको हम फोकस करते हुए ये जो नोट्स बनाए गए हैं, ठीक है। वैसे तो मैं चाहती थी वाइट बोर्ड पे ये वीडियो बने, but due to some reasons वो वाइट बोर्ड पे नहीं बन सकी ये वीडियो। सो कोई ना, हम नोट्स के थ्रू ही इनको पढ़ लेते हैं, रिवाइज़ कर लेते हैं जो आपका हेरिडिटी एंड एनवायरनमेंट चैप्टर रहता है। आई होप आपने प्रिंसिपल्स ऑफ डेवलपमेंट जो वीडियो मैंने बनाई थी वो आपने देख ली होगी, क्योंकि वो प्रिंसिपल्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वहाँ से डेफिनेटली आपको क्वेश्चन मिलेगा देखने को एग्जाम में। एंड uh, अगर आप बाद में रिग्रेट करने से अच्छा है कि अभी आप देख लीजिए, ज़्यादा बड़ी वीडियो नहीं है, uh, जो भी उसमें पॉइंट्स है वो वैलिड पॉइंट्स हैं एंड वहाँ से क्वेश्चंस डेफिनेटली हमने बारह बारह या तेरह जो प्रिंसिपल्स डिस्कस किए थे वो प्रिंसिपल्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एक बार उसको ज़रूर देख लीजिए अगर आपने अभी तक नहीं देखी है, ठीक है। अब हम बात करेंगे हेरिडिटी एंड एनवायरनमेंट की। इसके बाद सोशलाइजेशन पे एक वीडियो आपको देखने को मिलेगी, फिर आपको पेरेंटिंग स्टाइल पे एक वीडियो आ जाएगी आपके पास एंड उसके बाद मेमोरी से रिलेटेड अकॉर्डिंगली हम ये जो वीडियोस है पोस्ट करते रहेंगे एंड आप देखती रहिए इन वीडियोस को, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सी मैं एमसीक्यू क्वेश्चंस प्रैक्टिस नहीं करवा रही हूँ, बट uh, जब आपके फिफ्टीन डेज़ बचेंगे या टेन डेज़ बचेंगे तो टेन डेज़ हम क्या करेंगे, जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं हम उनको डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। तब तक मैं चाहती हूँ कि आपका ये वाला जो सिलेबस है ये कंप्लीट हो जाए, जो मेन मेन टॉपिक्स हैं एटलीस्ट वो तो कंप्लीट हो ही जाए। सो, हमने लास्ट वीडियो में बात की थी कि प्रिंसिपल्स ऑफ डेवलपमेंट क्या होते हैं और उसमें एक प्रिंसिपल हमने ये बात किया था कि development is the product of heredity into environment, जो कि आपके वुडवर्थ ने ये बोला था, ठीक है, हमने इसकी बात की थी। सो हमने वो बात कर ली थी। तो आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं उस पॉइंट को ध्यान रखते हुए हम ये जो नेक्स्ट हेरिडिटी एंड एनवायरनमेंट जो है वो कैसे इम्पोर्टेंट है बच्चे के लिए, कैसे ये ह्यूमन डेवलपमेंट को जो है अफेक्ट करता है, हम ये बात करते हुए चलेंगे इस वीडियो में। सो let's start. But उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो, बेल आइकन को प्रेस कर दो, सो that जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ आपको पता लगता रहे वो सबसे पहले वो भी, ठीक है। सो हम बात करते हैं हेरिडिटी की। तो हेरिडिटी क्या होता है, ये सारी वो क्वालिटीज़ होती है दैट हम जो अपने पेरेंट्स से इनहेरिट करते हैं, ठीक है, एंड uh, इसको हम अपने पेरेंट्स से इनहेरिट करते हैं। आपको ये पता है कि हेरिडिटी क्या होता है। कॉमन लैंग्वेज में अगर हम बात करें कि ये सारी वो क्वालिटीज़ हैं जो हम अपने पेरेंट्स से जो है वो इनहेरिट करते हैं, ठीक है।
अब ये जो हेरिडिटी है ये कहाँ तक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है? देखिए जैसे हम आपको पता है कि हेरिडिटी क्या करती है, हमारी ग्रोथ को एक्सप्लेन करती है, हमारे ग्रोथ पैटर्न को एक्सप्लेन करती है, ठीक है, पैटर्न को एक्सप्लेन करती हैं। फिर हम हाउ हम कैसे ओल्डर ग्रो होते हैं ये एक्सप्लेन करती है कि क्यों हम अपने पेरेंट्स के सिमिलर हैं, ठीक है। ये सब कुछ हमको हेरिडिटी की वजह से ही पता लगता है। तो हम क्या हेरिडिटी की इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हम ये पढ़ने वाले हैं इस वीडियो में। सेकंड हम ये बात करने वाले हैं कि हमारी डेवलपमेंट कैसे इन्वायरमेंट से इन्फ्लुएंस होती है, ठीक है। इन्वायरमेंट से मतलब क्या होता है, यहाँ पर हमारा मतलब होता है हमारे सराउंडिंग्स, जो भी जो है हमारी सराउंडिंग्स, कैसे हम इंटरेक्ट कर रहे हैं पीपल के साथ, या पीपल का जो इंटरेक्शन है हमारे साथ वो भी हमको हमारी डेवलपमेंट को बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस करता है। हमारे सोशल कल्चरल कंटेक्स्ट जो होते हैं, हमारे पॉलिटिकल एंड हिस्ट्रिकल कॉन्टेक्स्ट जो है, हिस्टोरिकल कॉन्टेक्स्ट जो है, ये सारे क्या करते हैं हमारी जो हेरिडिटी सॉरी हमारे जो इन्वायरमेंट है उसको इफ़ेक्ट करता है, ठीक है। ये सारे इन्वायरमेंट में आते हैं एंड ये हमारे जो ग्रोथ है, हमारी डेवलपमेंट है, उसमें कोई ना कोई जो है रोल प्ले करते हैं। बट एक डिबेट मैंने आपको पहले से बताया था कि एक डिबेट हमेशा रहती है, हेरिडिटी इंपॉर्टेंट है कि इन्वायरमेंट इंपॉर्टेंट है। आ, ये वाले जो डिबेट है ये बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंट डिबेट है एंड इसका जो आंसर है फाइनली यही कंक्लूड किया गया है कि दोनों बहुत ज़्यादा क्या है, इम्पॉर्टेंट है हमारी डेवलपमेंट के लिए, ठीक है। अब हेरिडिटी होती क्या है, हेरिडिटी क्या है आपकी साइंस है जहाँ पर हम ये स्टडी करते हैं कि आ, क्या रोल है हमारे पेरेंट्स का हमारी लाइफ में, ठीक है। एंड यहाँ पर हम जीन्स की स्टडी करते हैं कि कैसे वो ट्रांसमिट होती है एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में एंड पर्सन टू पर्सन कैसे वो इन्फ्लुएंस करती है। फॉर एग्जांपल आपने देखा होगा कि आपके में कुछ ट्रेड्स ऐसे, कुछ क्वालिटीज़ ऐसे ही होंगे जो आपके ग्रैंड पेरेंट्स में थे, ठीक है। तो क्या हो रहा है, आपके ग्रैंड पेरेंट्स से पेरेंट्स में आई, पेरेंट्स से आप में आई एंड आपसे आगे आपके ऑफस्प्रिंग्स में जाने वाली है। तो ये कैसे होती है ये ट्रांसमिशन, ये जीन्स की ट्रांसमिशन कैसे होती है, ये सब कुछ हेरिडिटी पे बेस्ड है, ठीक है। तो अगर हम हेरिडिटी की एक बार डेफिनेशन देख ले तो हेरिडिटी क्या है, sum total of traits potentially present in fertilized ovum. सिर्फ फर्टिलाइज्ड ओवम में जो जो ओवम में जो जो आपके ट्रेट्स आएंगे वो ही आपके अंदर आते हैं, ठीक है। एंड आपको पता है ये सारी चीज़ें, all the qualities that a child inherited from the parents is called heredity. ये आपको कॉमन लैंग्वेज में मैंने समझा दिया। अब आपको पता है लाइफ कहाँ से स्टार्ट होती है, एक सिंगल सेल से स्टार्ट होती है एंड आपकी जो यूनियन होता है आपके male and female germ cells का, ठीक है, उसकी वजह से क्या होती है, फर्टिलाइजेशन होती है और उस फर्टिलाइजेशन की वजह से क्या बनता है, जाइगोट बनता है and finally that zygote turns into baby. आपको पता है ये चीज़, ठीक है।
जाइगोट में क्या होते हैं, आपके 46 क्रोमोसोम्स होते हैं। हम ह्यूमन बॉडीज़ में एक सेल के अंदर कितने क्रोमोसोम्स होते हैं, 46 क्रोमोसोम्स होते हैं, ठीक है। 23 जो कि हम आपको मदर से मिलते हैं एंड 23 जो कि हम आपको फादर से मिलते हैं, ठीक है। ये चीज़ आपको क्लियर होनी चाहिए। अगर हम इसकी मैकेनिज्म की बात कर लें, बहुत सिंपल करके मैंने आपको मैकेनिज्म लिख दिया है यहाँ पर। पहले आपकी मीटिंग होती है, ठीक है, फर्स्ट स्टेप आपके रिप्रोडक्शन का मीटिंग ही रहता है, फिर आपकी फर्टिलाइजेशन होगी, ठीक है। जैसे ही आपका ओवम जो है वो फर्टिलाइज हो जाएगा वो जाइगोट बोला जाता है, ये इंपॉर्टेंट है, जाइगोट बोला जाता है, fertilized ovum is called as zygote, ये इंपॉर्टेंट है, कई बार क्वेश्चन यहाँ से आ जाता है, स्पेशली मेडिकल वालों को यहाँ से आ जाता है question. Now next is in human beings जो है आपके नंबर कितने रहते हैं, फोर्टी सिक्स रहते हैं, ठीक है। आउट ऑफ विच आपको पता है कि आपके ट्वेंटी टू हम पेयर्स बोल सकते हैं या 44 हम क्रोमोसोम्स बोल सकते हैं, वो क्या होते हैं, ऑटोसोम्स होते हैं। ऑटोसोम्स मतलब आपके सोमेटिक सेल्स, सोमेटिक सेल्स मतलब कि कौन से, जैसे आपके ब्लड का जो आपका ब्लड अपने पेरेंट्स के साथ मिलता है वो क्या है, आपके ऑटोसोम की वजह से है। आपका ब्लड हो गया, your then your tissues, everything like that, वो क्या है आपके ऑटोसोम्स में आते हैं, ठीक है। और दो जो है आपके वो सेक्स क्रोमोसोम्स होते हैं, वो आपके क्या रहते हैं, अगर आप फीमेल हो तो एक्स एक्स रहते हैं और मेल हो तो एक्स वाई रहते हैं, ठीक है। यहाँ पे लिखा गया है autosomes autosomes are responsible for somatic traits. आपके जो ये आपके बालों का कलर है, आपके आईज़ का कलर है, ये सारे इस ही इन्हीं क्रोमोसोम्स की वजह से हैं। और आपके जो सेक्स क्रोमोसोम्स रहते हैं ये कौन से रहते हैं, ये आपके सेक्स डिटर्मिनेशन में बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं, इसकी वजह से ही सारी जो जो आपकी जो सेक्स है वो डिटरमाइन किया जा सकता है, ठीक है। तो दो है आपके एक्स और वाई। सी अब आपके फीमेल में एक्स एक्स होगा, वाई में एक्स वाई होगा, ठीक है, मेल में एक्स वाई होगा, सॉरी, ठीक है। तो एक चीज़ याद रखना है, फीमेल की वजह से कभी भी जो बेबी का सेक्स है वो डिटरमाइन नहीं होता है, only male is responsible for this. क्योंकि अगर जैसे आपको पता है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, अगर आप देख सकते हैं यहाँ पर स्क्रीन पे, ठीक है, तो आप यहाँ पर देख लीजिए, रुकिए दो मिनट। सो आप देख सकते हैं यहाँ पर जो आपका आ, क्या रहता है कि आपके फादर के पास क्या रहता है, 44 क्रोमोसोम्स जो कि मैंने आपको बता दिया, जो कि ऑटोसोम्स होते हैं वो रहते हैं, और उनके पास एक एक्स क्रोमोसोम रहता है, एक वाई क्रोमोसोम रहता है, ठीक है, हो गए 46। मदर के पास क्या रहेगा, 46, 44 आपके रहते हैं जो ऑटोसोम्स रहते हैं, फिर एक्स और एक्स रहते हैं। तो मदर तो डिसाइड नहीं कर सकती, मदर का चाहे एक एक्स जाता है चाहे दूसरा एक्स जाता है, होगा तो होगा क्या ही, आपको पता है कि आपके जो गर्ल ही होगी, अदर मदर पे ये डिसाइड करता है, मदर की साइड से कभी भी एक्स्ट्रा कोई क्रोमोसोम जा ही नहीं सकता, ठीक है। बट फादर की साइड से अगर एक्स क्रोमोसोम जाता है, आपको पता है ना, यहाँ से आएंगे ट्वेंटी थ्री एंड ट्वेंटी थ्री यहाँ से आएंगे, ठीक है। तो ये वाला जो है आपके यहाँ से तो एक्स ही जाएगा हमेशा, चाहे ये वाला एक्स जाए चाहे ये वाला एक्स जाए, ठीक है। आप देख सकते हो यहाँ पे। बट यहाँ से अगर एक एक्स जो है आपके, अगर फादर की साइड से एक्स जाता है तो यहाँ पर क्या बन जाता है, यहाँ पर गर्ल बन जाएगी, ठीक है। अगर यहाँ से वाई जाता है, ठीक है, वाई जाता है अगर यहाँ से, अगर यहाँ से वाई क्रोमोसोम जाता है तो क्या होगा, यहाँ से एक्स था यहाँ से वाई था तो क्या बन जाएगा, बॉय बन जाएगा। तब क्या बन जाएगा, बॉय बन जाएगा, ठीक है। तो father is responsible. I hope आपको ये प्रोसेस ऑफ फर्टिलाइजेशन समझ आ गई होगी, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, हमने बात कर ली फर्टिलाइजेशन की कि फर्टिलाइजेशन कैसे होती है, आपके बेबी का सेक्स कैसे डिटरमाइन होता है। अब एक क्वेश्चन आपसे जो क्रोमोसोम के बारे में बहुत ज़्यादा पूछा जाता है एंड आपके जीन्स के बारे में बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, ये पूछा जाता है कि who are the carriers of your that heredity from one generation to another. बहुत लोग वहाँ पर जाके क्रोमोसोम करके आते हैं। Chromosome is not the right answer. See, chromosome क्या होता है, जो आपके स्पर्म एंड ओवा के पास क्या होता है, क्रोमोसोम्स होते हैं। क्रोमो और जोम्स का मतलब क्या होता है, कलर्ड बॉडी, ठीक है। क्रोमो मतलब कलर एंड बॉडी, सोम्स मतलब बॉडी, तो कलर्ड बॉडी होती है आपकी क्रोमोसोम्स, ठीक है। और ये कैसे वर्क करती है, यहाँ से ये क्वेश्चन भी पूछ लिया जाता है, वो पेयर्स में वर्क करते हैं, ठीक है। और हर पेयर क्या होता है, सिमिलर होता है अपेयरेंस में, सिर्फ क्रोमोसोम का जोन जितना सा होता है। क्रोमोसोम्स के अंदर जो चीज़ें होती हैं, जो जीन्स होती है, क्रोमोसोम के अंदर होती है जीन्स, ठीक है, वो जीन्स रिस्पॉन्सिबल होती है आपके जो हेरिडिटी है वो एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन को कैरी करने में। See, each chromosome contains forty two over hundred genes, ठीक है। The genes are the carriers, determiners और the seat of heredity, मतलब जीन्स ही कैरी करती है आपकी ये जो हेरिडिटी है एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन की। Genes are responsible for the development of particular traits. I hope आपको अब समझ आ गया होगा अच्छे से। नेक्स्ट आपसे एक क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, डेवलपमेंट ऑफ अ जाइगोट। अगर जर्मिनल स्टेज, जर्मिनल स्टेज किस स्टेज को बोला जाता है, ज़ीरो से दो वीक्स के बीच में जर्मिनल स्टेज बोला जाता है। फिर आपका एम्ब्रियोनिक स्टेज आती है जो कि तीन से आठ वीक्स के बीच में आती है, फिर आपकी फीटल स्टेज आती है जो कि नाइन वीक से आपके बर्थ तक बोला जाता है फीटल स्टेज में बच्चा है, ठीक है। ये चीज़ें इंपॉर्टेंट है स्पेशली मेडिकल वालों के लिए, यहाँ से क्वेश्चन बन जाता है क्योंकि उन्होंने ये चीज़ें पहले भी पढ़ी होती हैं तो यहाँ से क्वेश्चन उनके लिए बन जाता है, बट you never know कभी किसी और के लिए भी आ सकता है। So I have included this in your chapter, यहाँ से बना है क्वेश्चन तभी मैंने ये इंक्लूड किया है, ठीक है। नेक्स्ट है birth of identical twins. See identical twins आपके होते हैं, अगर आपके पास दो टाइप्स के ट्विंस होते हैं, मोनोजाइगोटिक एंड डाइजाइगोटिक, ठीक है। तो अगर कैसे होता है आपके आइडेंटिकल ट्विंस में क्या होता है, जब आपका एक एग है, एक स्पर्म है आपके पास, वो जो एग है वो स्प्लिट कर जाता है, ठीक है, by due to any reason वो एग क्या है वो स्प्लिट कर जाता है आफ्टर फर्टिलाइजेशन। आफ्टर फर्टिलाइजेशन तो क्या हो जाता है, दो अलग अलग बेबीज, तो दो बेबीज बन जाते हैं उससे, ठीक है, ठीक है। एंड उसके बाद क्या होता है, वो स्प्लिट कर जाता है, वो फिर से रीयूनाइट नहीं हो सकता, रीयूनाइट नहीं हो सकता, इसलिए दो डिफरेंट एम्ब्रियोज स्टार्ट हो जाते हैं डेवलप करने, ठीक है। बट इस चीज़ में ये होता है कि दोनों सेम सेक्स के होते हैं, ठीक है, दोनों जो बेबीज़ होंगे वो सेम सेक्स के होंगे, या बॉयज़ होंगे या गर्ल्स होंगे, दोनों ही, ठीक है। ऐसा नहीं होगा कि एक बॉय एक गर्ल, ये इस यहाँ पे कोई केस नहीं हो सकता ऐसा। अगर वो एक ही ओवम से स्प्लिट हुए हैं, ठीक है, एक ही ओवम से स्प्लिट हुए हैं, एक ही एग से वो, एक ही स्पर्म से वो फर्टिलाइज हुए हैं, वो एग एक ही स्पर्म से फर्टिलाइज्ड हुआ है ना, तो क्या होगा आपका कि जो बेबी होगा वो सेम सेक्स के ही होंगे दोनों बेबीज, ठीक है। तो यहाँ पर फॉर एग्जांपल हम बोल सकते हैं दोनों गर्ल्स हैं, ठीक है, ये चीज़ आपको याद रखनी है, बॉयज़ भी हो सकते हैं, ठीक है। और आपको सेम सेक्स होगा, सेम प्लांट्स प्लेसेंटा हो गए, मतलब जिससे उनको फूड जाता है, नरिशमेंट जाती है बेबीज़ को, वो सेम ही रहने वाली है प्लेसेंटा भी। सेम ब्लड ग्रुप होगा, सेम इंटरेस्ट होगा बच्चों में, ठीक है, क्योंकि जीन्स भी सेम गई है, हर चीज़ सेम ही है उनके अंदर, ठीक है। अगर एक और इस यहाँ से क्वेश्चन बन जाता है correlation of identical twins, तो इन दोनों के बीच में जो रिलेशन रहता है वो ज़ीरो पॉइंट नाइन ज़ीरो का रहता है। सिर्फ आप देख सकते हो वो ज़ीरो पॉइंट वन ज़ीरो का फ़र्क रहता है इनके अंदर, बाकी हर चीज़ सेम रहती है, ठीक है। नेक्स्ट आपका जो आते हैं बर्थ ऑफ फटर्नल ट्विंस, वो आपके डाइजाइगोटिक, नाम से ही समझ आ रहा है, वहाँ पर मोनोजाइगोटिक था तो मतलब एक ही जाइगोट से, एक ही उससे एक से बने हैं दो जाइगोट्स। यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर डाइजाइगोटिक में क्या होता है कि दो डिफरेंट आपके क्या रहते हैं, एग्स रहते हैं, ठीक है, एंड दो डिफरेंट ऑब्वियसली जो स्पर्म्स रहने वाले हैं, तो वो अलग अलग फर्टिलाइज होते हैं, ठीक है, अलग अलग डेवलप होते हैं वो चीज़, दोनों जो आपके जाइगोट्स है वो अलग अलग क्या होंगे, डेवलप होंगे, एम्ब्रियोनिक स्टेज में भी अलग अलग जाएंगे, हर चीज़ अलग अलग ही होगी, ठीक है। बट सिर्फ सेम टाइम क्या है, वो सेम टाइम पे वो वूम के अंदर रहते हैं, सिर्फ इतना सा फ़र्क रहता है। तो जीन्स भी अलग अलग आएगी उनके अंदर, ठीक है।
तो बट वो क्या होगा, सेम टाइम्स है तो वो ब्रदर्स एंड सिस्टर्स जो कुछ भी हो सकता है। यहाँ पर कोई सेक्स डिटरमाइंड नहीं है कि दोनों सेम होने चाहिए, दोनों डिफरेंट होने चाहिए, कुछ भी हो सकता है, सेम भी हो सकते हैं, डिफरेंट भी हो सकते हैं, ठीक है। एंड इससे क्या, और यहाँ पर जो प्लेसेंटा रहती है वो भी डिफरेंट रहती है। तो ऑब्वियसली जो पूरी प्रोसेस ये ऐसा है कि हम ये बोल सकते हैं just real brothers and sisters born at same time है, जैसे आपके रियल ब्रदर एंड आपके सिस्टर रहते हैं, आप, आप में थोड़ा दो साल का गैप होगा, तीन साल का गैप होगा, ये ऐसे बच्चे होते हैं जो सेम टाइम बॉर्न होते हैं, बट उनके फीचर्स कैसे रहते हैं, जैसे आपके और आपके ब्रदर के या सिस्टर के हैं वैसे ही रहते हैं, ठीक है। And maybe separate sex, sex भी डिफरेंट हो सकता है, सेम भी हो सकता है, that doesn't, यहाँ पर कोई ऐसे स्पेसिफिक नहीं है। इनके बीच में कोल रिलेशन क्या रहता है, रिलेशन क्या रहता है, कोर रिलेशन इनके बीच में क्या रहता है फटर्नल ट्विंस के बीच में, अगर तो सेम सेक्स के, अगर हम ऑन the whole बात करें तो ज़ीरो पॉइंट सेवन फाइव का रहता है, मतलब इतना जितना नॉर्मली uh, किसी भी दो बच्चों में रहता है, सिबलिंग्स में रहता है, वही रहता है यहाँ पर भी ज़ीरो पॉइंट सेवन फाइव का। बट अगर वो सेम सेक्स के हैं तो ज़ीरो पॉइंट सेवन ज़ीरो का रहता है, और अगर वो अनलाइक सेक्स के हैं, डिफरेंट सेक्स से हैं, तो ज़ीरो पॉइंट फाइव नाइन का रहने वाला है डिफरेंस। I hope आपको ये चीज़ समझ आ गई होगी। ये इंपॉर्टेंट वैल्यूज़ हैं, इनको लर्न कर लीजिए क्योंकि यहाँ से पिछली बार भी क्वेश्चन पूछा गया था। अब बात कर लेते हैं नेक्स्ट जो है आपके लॉज ऑफ हेरिडिटी है, ये आपने बायो में भी पढ़े होंगे, बायो में एंड साइंस में भी आपने पढ़े हैं, टेंथ में भी ये चैप्टर है आपको, बट हमें यहाँ पर in context with your psychology पढ़ने हैं। ये मेंडल ने दिए थे ये आपके हेरिडिटी के लॉज। फर्स्ट वाला है लाइक ब्रिजेट्स बिगेट्स लाइक, मतलब uh, आपने ये ऑब्जर्व किया होगा कि आपके uh, मतलब ये चीज़ देखा, अगर किसी के पेरेंट्स डॉक्टर हैं तो बच्चा डॉक्टर बनना ही पसंद करता है, एंड uh, अगर किसी के पेरेंट्स साइंटिस्ट है तो बच्चा भी उसी फील्ड में जाना पसंद करता है, किसी के पेरेंट्स टीचर है तो वो भी टीचर बनना ही पसंद करता है। तो ये क्या है आपके, ये आपके सेम एग्जाम्पल्स है, जैसे कि uh, जैसा पेरेंट्स होंगे वैसे ही आपके बच्चे रहने वाले हैं। तो यहाँ पर कॉमन ऑब्जर्वेशन यही है कि children are like their parents, a youth of chip is the old block, ठीक है। A child takes after his parents in size, colour, dullness, brightness etcetera. It has been explained by some biologist that the children are bound to resemble their parents closely because of continue, uh, continuing of germ plasma, ठीक है। A cat gives birth to a kitten, so the law is not universally true.
अच्छा, अब यहाँ पर ऐसा क्यों बोला गया है कि ये लॉ जो है वो यूनिवर्सली ट्रू नहीं है? सी, यहाँ पर तो मैंने आपसे जो बात की थी अभी, जो आपको एग्जांपल दिया डॉक्टर एंड वो वाला, और तो बहुत से केसेस डिफरेंट भी तो होते हैं कि आप बोलोगे कि मैम हमेशा ही ऐसा थोड़ी होता है, ठीक है। आपने ये भी देखा होगा कि अगर हम फिजिकल अपेयरेंस की बात की जाए कि कोई बहुत अच्छे गुड लुकिंग अपेयरेंस है बट उनके बच्चे उतने गुड लुकिंग नहीं है, ब्राइट नहीं है। अगर बच्चा कोई पढ़ने में, पेरेंट्स बहुत अच्छे थे पढ़ने में, बच्चा उतना अच्छा नहीं है, या बच्चा बहुत ही ज़्यादा ब्राइट है, उनके पेरेंट्स इतने नहीं थे। So this that's why this law is said कि ये यूनिवर्सली ट्रू नहीं है। यहाँ पर क्या है, बहुत ज़्यादा एक्सेप्शनल केसेस है हमारे पास। We see many exceptional cases like the children of bright intelligent persons are not always bright. यहाँ पर आप एग्जाम्पल अमिताभ बच्चन का ले सकते हैं कि वो कितने अच्छे एक्टर है, तो अभिषेक बच्चन उतने अच्छे एक्टर नहीं हैं, ठीक है, उतना अच्छा उन्होंने उस फील्ड में परफॉर्म नहीं किया है जितना अमिताभ बच्चन ने किया है। तो ये क्या है, ये इसका एग्जाम्पल है। It ignores all the role of environment. यहाँ पर ये चीज़ इसलिए है, ये बोल देता है कि अगर हर चीज़, यहाँ पर जो आपका लॉ बोलता है कि हर चीज़ जो है हेरिडिटी से रिलेटेड और इन्वायरमेंट को कोई भी रोल नहीं दिया है। सो, इसलिए इसको क्या कर दिया है, इसको सेपरेट कर दिया है, इसको गलत बोल दिया है, ये यूनिवर्सली एक्सेप्टेड लॉ नहीं है, ठीक है। ये चीज़ आपको I hope समझ आ गई होगी, ठीक है। अब बात कर लेते हैं नेक्स्ट की law of variation. This law states that the children are not exact replicas of their parents. आपको पता है you are not exact replicas, कुछ ना कुछ तो आपके क्या रहते हैं, वेरिएशंस रहते हैं, ठीक है। वो वेरिएशंस ड्यू टू एनवायरनमेंट भी आ सकते हैं और वो किसी वजह से भी आ सकते हैं, ठीक है। Law of regression. This law states that the in successive generations variations tend to move from the average of the species which they cannot uh, form a part. ठीक है, अगर हम ये बात करें कि क्या है वेरिएशंस रिग्रेशंस, मतलब विद टाइम कुछ चीज़ें रिग्रेट होती, मतलब रिग्रेशन होती रहेगी, रिग्रेट होती रहेगी, नीचे नीचे दबती रहेगी एंड कुछ चीज़ें उभरती रहेगी विद टाइम, ये चीज़ होती रहती है, ठीक है। अब हम इसके बाद बहुत इंपॉर्टेंट जो टॉपिक है आपका एनवायरनमेंट, एनवायरनमेंट पर बात कर लेते हैं। एनवायरनमेंट क्या है, हर चीज़ जो हमारी लाइफ को इफेक्ट करता है, नेचर ऑफ द इंडिविजुअल आपका, ठीक है, एक्सेप्ट his jeans के अलावा सब कुछ क्या है आपका एनवायरनमेंट है, ठीक है। एक्सेप्ट आपकी हेरिडिटी, हर चीज़ एनवायरनमेंट है। और ये क्या स्टिमुलेट करती है, एनवायरनमेंट हमको स्टिमुलेट करता है, इन्फ्लुएंस करता है हर चीज़ के लिए, ठीक है। So, uh, environment consists of various types of forces like physical, social, moral, economical, political, cultural and emotional forces. हर चीज़ आपको, आप ये चीज़ फील कर सकते हो। All these forces do exert their influence in molding the personality and behavior of the child. मैंने इसके लिए आपको एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल, वो पैरेट वाला जो एग्जाम्पल है, बस उसको याद रख लीजिए और आपको हर चीज़ समझ आ जाएगी कि कैसे आपकी जो ये सारी चीज़ें आपकी पर्सनैलिटी डेवलपमेंट में हेल्प करता है। The term mental environment means the atmosphere necessary for the mental development of a person. If the library, labs, curricular And co-curricular activities are properly organized, the child would achieve the designed intellectual development. की अगर आपकी लाइब्रेरी अच्छी है, आप हर चीज़ अच्छे से कर रहे हो, uh, तो क्या होगा आपका, फिर उसके बाद आपका क्या रहेगा, अगर आपने अच्छी एक्टिविटीज़ प्लान की है एज एज अ स्कूल तो क्या रहने वाला है आपको, तो हम अगर अच्छी से एक्टिविटीज़ प्लान करेंगे तो क्या होगा, हम बच्चे की इंटेलेक्चुअल जो डेवलपमेंट होती है उस पर अच्छे से वर्कआउट कर सकते हैं। Therefore teacher should try to provide best mental environment, तभी बच्चा क्या होगा अच्छे से डेवलप कर सकेगा, ठीक है। हमको क्या उनको डिबेट्स के लिए, वर्कशॉप्स के लिए इनकरेज करना चाहिए, तभी बच्चा जो होगा वो अच्छे से डेवलप कर सकेगा। अब जो आपकी डिबेट आती हैं, जो डिबेट वर्षों से चलती आ रही है आपके नेचर वर्सेस नर्चर में, सी नेचर वर्सेस नर्चर क्या है, हेरिडिटी वर्सेस आपके इन्वायरमेंट, ठीक है। हेरिडिटी को नेचर बोला गया है और नर्चर किसे बोला गया है, एनवायरनमेंट को बोला गया है। जैसे कि आपकी जे बी वॉटसन की अगर आपने थ्योरीज पढ़ी होगी या उन्होंने जो बोला था आपने वो चीज़ पढ़ी होगी, वो यही बोलते थे कि हम आप मुझे बच्चे ला के दीजिए in irrespective of their nature, उनकी हेरिडिटी मेरे को वो कुछ भी नहीं मैटर करते, वो चाहे आ, किसी चोर के बच्चे हो या अच्छे बैकग्राउंड से ना हो, कुछ भी हो सकता है वहाँ पे, तो मेरे को वो चीज़ मैटर नहीं करती, बस आप मुझे छोटे बच्चे ला के दीजिए, मैं उनको आ, जैसे भी आप जो भी आप उनको बनाना चाहते हो वो बना के दे दूँगा। उसमें उनके नेचर का कोई ज़्यादा रोल नहीं रहने वाला, उनका नर्चर का ही रोल रहने वाला है। पर वो तो बिहेवियरिस्ट थे तो वो नर्चर पे ज़्यादा फोकस करते थे, ठीक है। नेचर आपको मैंने बता दिया है कि हेरिडिटी के लिए स्टैंड करता है, नर्चर आपके एनवायरनमेंट के लिए स्टार्ट करता है। नेचर एंड नर्चर दोनों के अपने अपने रोल रहते हैं चाइल्ड की डेवलपमेंट में, मैंने आपको ये भी बता दिया। Two children in the same family getting the same treatment will still have the different rates of development. आपको ये चीज़ आपने देखी होगी कि आपकी फैमिली में दो बच्चे हैं तो वो दोनों बच्चे बहुत बेशक उनको इन्वायरमेंट जो है बहुत सेम सिमिलर इन्वायरमेंट मिल रहा है, पर फिर भी उनके डेवलपमेंट रेट्स जो है वो डिफरेंट रहेंगे और उनके इंटेलिजेंट लेवल्स भी डिफरेंट रहेंगे फ्रॉम वन अदर। ये क्या है, ये शो करता है कि हेरिडिटी कितने ज़्यादा इन्फ्लुएंस करती है, ठीक है। But on the other hand अगर हम ये बात कर जाए कि दो ट्विंस है, उनका जो नर्चर्ड है इन डिफरेंट इन्वायरमेंट्स में हुआ है, ठीक है, डिफरेंट एनवायरनमेंट उनको प्रोवाइड किया गया है। सपोज आपने एक बच्चे को कहीं और भेज दिया है तो आप वो देखोगे जो उनकी डेवलपमेंट उनकी जो हुई है वो डिफरेंटली हुई है, ठीक है। इसलिए हम ये भी बोल सकते हैं कि इन्वायरमेंट भी एक important role, significance role play करता है आपके किसमें, डेवलपमेंट में, ठीक है। हमने ये चीज़ बात कर ली है, ठीक है।
अब आपका जो नेक्स्ट है वुडवर्थ की इक्वेशन है जो मैंने आपको बता दिया है, development is equals to heredity into environment. I hope आपको ये चीज़ अच्छे से समझ आ गई होगी। अगर हम सिग्निफिकेंस की बात करें हेरिडिटी एंड एनवायरनमेंट की, तो क्या सिग्निफिकेंस रहता है? Heredity is defined as a totality of biological transmitted factors, जो भी आपके पेरेंट्स से आए हैं ट्रांसमिटेड फैक्टर्स वो रहती है आपकी हेरिडिटी। और एनवायरनमेंट क्या है? टोटलिटी है आपकी कंडीशंस की that serves to stimulate behaviour और act to bring about modifications of behaviour, जो भी आपके अंदर चेंजेस आते हैं। इसलिए हम बोल सकते हैं heredity and environment both are significant factors in the development of a personality. If heredity is the base then the environment is its structure. If heredity is the seed then environment is the soil. ठीक है, as we can not separate seed from soil, similarly हम कैसे नहीं हम हेरिडिटी को एनवायरनमेंट से सेपरेट नहीं कर सकते। इसलिए हम ये बोलते हैं कि हेरिडिटी एंड जो आपका एनवायरनमेंट है वो कॉम्प्लीमेंट्री है, दोनों साइड बाय साइड चलने वाली चीज़ें हैं एंड दोनों ही बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो हम वुडवर्थ की इक्वेशन को बहुत अच्छी इक्वेशन मानते हैं कि उसने दोनों को इम्पोर्टेंस दी थी, उन्होंने दोनों को इम्पोर्टेंस दी थी। I hope आपको हेरिडिटी एंड एनवायरनमेंट अच्छे से समझ आ गया होगा, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चंस वैसे ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं पूछे जाते। एक आप क्रोमोसोम वाले क्वेश्चन में थोड़ा गलती करके आ जाते हो, एक मार्क्स वहाँ पर अपना ख़राब करके आ जाते हो। अब आपको वो समझ आ गया है। Genes are the seed carriers of your heredity, आपको ये चीज़ याद रखनी है। ठीक है, क्रोमोसोम्स के अंदर कुछ चीज़ें होती हैं, उस उन स्ट्रक्चर्स को क्या बोला गया है, जीन्स बोला गया है। और वो जीन्स क्या करती हैं, कैरी करती है आपकी जो हेरिडिटी है from one generation to another generation. I hope आपको ये समझ आ गया हो। ठीक है, एंड आपको हर चीज़ क्लियर, एक आपको एक्स एक्स वाई वाला जो है रहता है कंसेप्ट, वो भी मेल एंड फीमेल वाला कंसेप्ट भी समझ आ गया होगा, क्योंकि वहीं से आपके क्वेश्चंस बनते हैं ज़्यादा। ठीक है, नेचर क्या होता है, आपकी प्रकृति होती है, एंड नर्चर क्या होता है, आपका पोषण होता है। अगर हेरिडिटी को हिंदी में अनुवांशिकता बोलते हैं, ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। और एनवायरनमेंट को तो वातावरण बोलते हैं, ये तो आपको पता ही होगी। ठीक है, so that's all for today, thank you so much. अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिए, बाकी चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you so much.